कुम्भ राशि वाले जीवन में सफलता चाहते हैं तो तुरंत इस राशि से विवाह अथवा प्रेम कर लें। कुम्भ राशि वालों की जोड़ी किसके साथ अच्छी रहेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि किस राशि से विवाह आपको करना चाहिए, किस राशि से प्रेम करना चाहिए, जिससे कि आपके जीवन में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। मित्रों, कुम्भ राशि वालों का किसके साथ संबंध बड़ा ही उत्तम और सुंदर रहेगा, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन आप हमारे वेबसाइट mishra4u.com को एक बार जरूर विजिट करें। ये जो स्क्रीन पर मैं लिखा हुआ है इसी को आपको लिख करके गूगल पे सर्च करना है। आपको वहाँ पर मैं ज्योतिष के दुनिया की सारी चीज़ें लगभग देखने को मिल जाएंगी। मित्रों, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है जिस पे क्लिक करके आप डायरेक्ट उस वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं और वहां पर पहुंच करके आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने भविष्य के बारे में मुझसे जानना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर 7062757996 पर मैं मुझसे संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जन्म कुंडली और हस्तरेखा के अनुसार लगभग आपके भविष्य की सारी चीज़ें बता दी जाएंगी, चाहे वो आपके जीवन में कोई समस्या ही क्यों न हो। मित्रों, आइए अब जानते हैं कि कुम्भ राशि वालों का प्रेम जीवन कैसा होता है। उसके बाद हम जानेंगे कि किस राशि से विवाह करने पर आपका संबंध कैसा रहेगा और उसके बाद हम जानेंगे रिजल्ट कि किस राशि से आपको विवाह करने से जीवन में सफलता मिलेगी। कुम्भ राशि वाले जातक विपरीत लिंगी के लिए आकर्षण के केंद्र होते हैं। प्रेम के संबंध में ये कल्पनाशील होते हैं। इनके लिए प्रेम एक नवीन विश्व का द्वार होता है। अतः इस क्षेत्र में इन्हें भाग्यवान भी माना जा सकता है। इन्हें मानसिक संपर्क से विशेष तृप्ति मिलती है। ये अपने प्रेमी से शारीरिक की अपेक्षा मानसिक धरातल पर ही संपर्क रखना अच्छा समझते हैं। इनके विपरीत लिंगी साथी भी चंचल प्रकृति के होते हैं। इन्हें हमेशा स्वस्थ मनोवृत्ति वाले तथा जिज्ञासु प्रवृत्ति के साथियों का ही चुनाव करना चाहिए तथा उन्हें अपने स्तर तक लाने के लिए स्वयं ही प्रयत्न भी करना चाहिए। उत्साही, सतर्क, उत्तरदायी तथा अनुभवी साथी ही इनके लिए उपयुक्त सिद्ध होते हैं। प्रेम के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए भावुक कम तथा व्यवहारिक अधिक होना चाहिए। प्रेम के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए आपको धैर्यपूर्वक क्रमशः आगे बढ़ना चाहिए। अपने साथी को प्रसन्न बनाए रखने की प्रवृत्ति आपके लिए विशेषकर हितकर सिद्ध नहीं होगी।
मित्रों, अब हम आइए जानते हैं मंजय ठाकुर की आवाज़ में कि आपका किस राशि से विवाह करने पर संबंध कैसा रहेगा।
तो आइए दोस्तों देखते हैं कुंभ राशि वाले जातक को मेष राशि वालों से अगर विवाह होता है तो उनका वैवाहिक जीवन कैसा रहता है। इन दोनों राशियों का वेग गतिवान होता है। दोनों ही राशियां अपने को प्रधान बनाना चाहती है। यदि इन दोनों में कोई एक विनम्र बन सकें तो इस संबंध का निर्वाह हो सकता है, परंतु स्थिरता की दृष्टि से यह संबंध अच्छा नहीं माना जा सकता। मेष राशि कुंभ की लघु यात्राओं, विचारों तथा निकटतम संबंधियों को प्रभावित करती है। अब कुंभ और कुंभ राशि वाले जातक को वृष राशि वाले जातक के साथ विवाह संबंध कैसा रहता है। वृष राशि कुंभ की स्वतंत्रतापूर्वक कार्य करने की इच्छा को जगाती है तथा अधिक आयु में सहायता कर सकती है। यह योग आर्थिक दृढ़ता को जन्म देता है, परंतु यथार्थ में यह संबंध शुभ नहीं होता। इसमें अनेक विघ्न, विरोध तथा उत्थान पतन के अवसर आकस्मिक रूप से आते रहते हैं। अत्यंत बुद्धिमानी से ही इसे निभाया जा सकता है, अन्यथा वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं होगा। अब कुंभ राशि वाले जातकों का मिथुन राशि वाले जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा रहेगा। ये दोनों राशियां एक दूसरे के अनुकूल हैं। इस संबंध के निर्वाह में भावना की अपेक्षा तर्क को प्रधानता देनी चाहिए, क्योंकि इसमें क्रियाएं तथा प्रतिक्रियाएं आकस्मिक रूप से होती रहती है। यदि सच्चाई तथा ईमानदारी का व्यवहार रखा जाए तो यह संबंध अत्यधिक लाभदायक हो सकता है। सामान्यतः यह रिश्ता बाह्य आकर्षण से युक्त होता है, अतः इसमें आंतरिक दृढ़ता का अभाव रहता है। कुंभ राशि वाले जातकों का कर्क राशि वाले जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा रहेगा। यह संयोग कार्य की सफलता तथा प्रसिद्धि का आश्वासन है। महत्वपूर्ण कार्यों में इनका योग सफलतादायक होता है। निवास स्थान के चुनाव के संबंध में इसमें मतभेद हो सकता है। कर्क राशि कुंभ को महत्वपूर्ण कार्यों को करने की योग्यता, स्वास्थ्य एवं प्रगति के विषय में सावधान करती है। कर्क का कुंभ राशि के स्वास्थ्य, कार्य तथा आश्रितों पर भी प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, अब कुंभ राशि के जातकों का सिंह राशि के साथ वैवाहिक संबंध कैसा होगा।
हम देखें इन दोनों राशियों में परस्पर विवाह होना संभव है। सिंह राशि कुंभ के विवाह, साझेदारी तथा जनसंपर्क आदि को प्रभावित करती है। ये दोनों विरोधी राशियां हैं, अतः इसमें मतभेद रहना स्वाभाविक है, परंतु विरोध रहते हुए भी इसमें संबंध हो सकता है। यह संयोग सामाजिक कार्यों के लिए श्रेष्ठ सिद्ध होता है। कुंभ और कन्या अर्थात कुंभ राशि के जातकों का कन्या राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा होगा? तो देखें, कन्या राशि कुंभ की योजनाओं को पूर्ण करने के तथा भविष्य निर्माण में सहायक होती है। यह कुंभ को नवीन खोजों के लिए प्रोत्साहित करती है तथा आर्थिक परामर्श सेवा में सफलता दिलाती है। लेखन तथा विज्ञापन में भी यह लाभकर सिद्ध होती है। इस योग में असाधारण योजनाओं तथा विचारों को जन्म मिलता है। कन्या राशि कुंभ के धन, दीर्घकालीन सुरक्षा तथा रहस्य आदि से संबंध रखती है। कुंभ राशि के जातकों का तुला राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध, ये दोनों अनुकूल राशियां हैं, अतः इनका संयोग स्वप्नों का साकार करता है तथा बहुत अच्छा सिद्ध होता है। तुला राशि कुंभ की यात्राओं, भावी योजनाओं को नैतिक कर्तव्यों की ओर ध्यान दिलाती है और उनके विकास में सहायक बनाती है। यह उसे कुछ सिखाने की दिशा में भी प्रेरित करती है। अब दोस्तों, कुंभ राशि के जातकों को वृश्चिक राशि के जातकों के साथ कैसा वैवाहिक संबंध रहेगा? ये दोनों जातक, ये दोनों राशियों के जातक परस्पर अनुकूल राशियां नहीं हैं। व्यावसायिक क्षेत्र में इस संबंध से कुछ सहायता मिल सकती है। वृश्चिक राशि कुंभ के भावी जीवन, सामाजिक स्थिति, मूल इच्छाओं तथा सम्मान को प्रभावित करती है और इनके लक्ष्यों को निर्धारित करती है। यदि एक दूसरे को भलीभांति समझा जा सके तो यह संबंध लाभदायक सिद्ध होगा। अब दोस्तों, कुंभ राशि के जातकों का धनु राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा होगा? तो देखते हैं दोस्तों, ये दोनों अनुकूल राशियां हैं, अतः इस संबंध में सुख के अनेक अवसर प्राप्त होते रहते हैं। धनु राशि कुंभ की इच्छाओं, आशाओं तथा मित्रताओं को भी प्रभावित करती है। धनु के संयोग से कुंभ स्वयं को लोकप्रिय बना सकती है, अपनी शिक्षा में उन्नति कर सकती है तथा विचारों में उदारता ला सकती है। इस संबंध का लाभ अवश्य उठाना चाहिए। अब दोस्तों, कुंभ राशि के जातकों का मकर राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा रहेगा?
तो सामान्यतः यह संबंध उदासीन होता है, परंतु धन के संबंध में अच्छा रहता है। लेन देन संबंधी संतुलन इसमें बाधाएं उत्पन्न कर सकता है। फिर भी कुंभ राशि लाभ में ही रहती है। इस संबंध से परंपराएं टूटती तथा नई दिशाएं उद्घाटित होती रहती है, परंतु मन में भेद रहने पर यह संबंध निभ नहीं पाता, बहुत दिनों तक चल नहीं पाता। अतः इसके निर्वहन के लिए सच्चाई तथा समरूपता का व्यवहार करना चाहिए, ईमानदारी का पालन करना चाहिए। अब दोस्तों देखते हैं कुंभ राशि के जातकों का कुंभ राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध कैसा रहेगा। दोस्तों यह संबंध वर्तमान की अपेक्षा भविष्य पर अधिक बल देता है। इन दोनों के बीच एक तीसरे व्यक्ति का रहना लाभप्रद होता है। यह संबंध एक सफल निर्माता बनाने वाला भी सिद्ध होता है। संक्षेप में हम यूं कहें कि इस संबंध का सफलतापूर्वक निर्वाह हो सकता है। आप दोस्तों कुंभ राशि के जातकों का मीन राशि के जातकों के साथ वैवाहिक संबंध के बारे में जानते हैं। दोस्तों मीन राशि कुंभ के आर्थिक पक्ष तथा व्यक्तिगत संपत्ति पर पूर्णतः प्रभाव डालती है। मीन के सहयोग से कुंभ राशि लाभप्रद व्यवसाय करके अपनी संपत्ति में वृद्धि कर सकती है। मीन राशि अभिरुचि संबंधी वस्तुओं के एकीकरण में सहायक होती है तथा दोनों मिलकर एक अच्छे विक्रेता भी बन सकते हैं। कुल मिलाकर हम यह कह सकते हैं कि यह संबंध लाभकारी सिद्ध होता है।
तो आपने सुना कि किस राशि से विवाह करने पर आपका संबंध कैसा रहेगा, लेकिन हो सकता है आपको याद ना रहा हो। मैं आपको बता देता हूं कि किस राशि से विवाह अथवा प्रेम करने पर आपका जीवन सफलतापूर्वक कट जाएगा अथवा कुंभ राशि वालों की जोड़ी किस राशि के साथ अच्छी रहेगी। सबसे पहला, मिथुन राशि के साथ आपका संबंध बहुत बढ़िया रहेगा। कर्क राशि के साथ आपका संबंध बहुत बढ़िया रहेगा। सिंह, कन्या, तुला के साथ भी आपका संबंध बड़ा ही चमत्कारिक, बड़ा ही सुखद रहेगा। और कुंभ राशि का कुंभ और मीन के साथ भी संबंध बढ़िया रहेगा, यानी कि कुंभ, मीन, तुला, कन्या, सिंह, मिथुन और कर्क, इन राशि के साथ आपका संबंध बड़ा ही अच्छा रहेगा। अगर जीवन में सफलता चाहते हैं और चाहते हैं कि सुखी वैवाहिक जीवन प्राप्त हो तो इस राशि से आप विवाह अथवा प्रेम जरूर करें। लेकिन जिसकी शादी हो चुकी है किसी दूसरे राशि वालों से, वो घबराए नहीं, भगवान का नाम लें और उसी जीवन को अच्छे तरीके से बिताने का प्रयास करें। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, जय शंभू नारायण।